Real cricket 20 multiplayer mode में प्लेयर्स की कैटेगरी चेंज हो या ना हो, लेकिन नए कार्ड्स को ऐड कर ही दिया जाता है और ख़ासकर युवा प्लेयर्स को। और ऐसे ही एक युवा प्लेयर Tilak Varma ने भी इस आईपीएल में अपनी बैटिंग का मुजाहिरा पेश किया है। जिस प्रकार से खेले हैं उसे लगता है कि इनका भविष्य काफ़ी उज्जवल होने वाला है और ये जल्द ही real cricket 20 multiplayer mode में भी ऐड हो सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर Tilak Varma को ऑफलाइन मोड में कैसे बनाया गया है और अगर इनको Multiplayer Mode में ऐड किया जाता है तो इनकी रेटिंग्स कैसी हो सकती हैं। Tilak Varma एक 19 वर्षीय युवा प्लेयर हैं जो कि इंडिया अंडर 19 और डोमेस्टिक में हैदराबाद के लिए खेले हैं। इनको आईपीएल में मुंबई इंडियंस के लिए खेलते देखा गया और इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। Real Cricket 20 के ऑफलाइन मोड में इनको एक लेफ्ट हैंडेड ब्रूट बैट्समैन बनाया गया है, जिनकी की टेक्निक्स 67 और टाइमिंग है 73। इसके अलावा बैटिंग एग्रेशन इनको 78 का दिया गया है। फिलहाल के हिसाब से इनको काफ़ी अच्छी रेटिंग्स दी गई हैं और एक एग्रेसिव प्लेयर बनाया गया है। Tilak Varma एक अच्छे बल्लेबाज होने के साथ साथ ओकेशनल ऑफ स्पिनर भी हैं। ये एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर हैं जिनकी की स्किल्स 60 और मूवमेंट है 56। तो वहीं इनको फील्ड रेटिंग्स 72 की दी गई है। एक पार्ट टाइम होने के हिसाब से काफ़ी अच्छी रेटिंग्स यहाँ पर भी हैं। अब अगर करें इनका Multiplayer Preview तो इनको फ़िलहाल के हिसाब से शायद ब्रॉन्ज कैटेगरी ही मिल सके, क्योंकि अभी इन्होंने इंटरनेशनल भी नहीं खेला है और आईपीएल में भी एक नया चेहरा ही है। लेकिन शायद इनको लेकर सिल्वर कैटेगरी की तरफ भी ध्यान दिया जा सके। तो वहीं इनको रेटिंग्स तो लगभग सभी ही अच्छी मिली हैं। टाइमिंग और बैटिंग एग्रेशन काफ़ी अच्छा है। टेक्निक्स थोड़ी सी बढ़ानी चाहिए, एटलीस्ट 70 होनी चाहिए। गेंदबाजी रेटिंग्स तो सही हैं, लेकिन फील्ड रेटिंग्स थोड़ी बढ़ानी चाहिए, 72 से एटलीस्ट 75 के आसपास की करनी चाहिए। तो कुछ ऐसे होने चाहिए Tilak Varma अगर इनको Multiplayer Mode में ऐड किया जाता है। आपके हिसाब से Tilak Varma को कौन सी कैटेगरी देनी चाहिए? अपनी ओपिनियन दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।